ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचार्य बताते हैं आपकी राशियों का हाल। मित्रों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Aacharya Dharmendra Shastri. आज हम आपको बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल। यह राशिफल है 20 जनवरी 2021 बुधवार का दिन है। पौष माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है। रेवती नामक नक्षत्र रहेगा। मीन राशि में चंद्रमा विद्यमान रहेंगे। पंचक इसी दिन समाप्त हो जाएंगे। दोपहर एक बज के उन्नीस मिनट पर पंचक समाप्त हो जाएंगे और दिशाशूल जो कि उत्तर दिशा में रहेंगे, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसानदायी साबित होगा। यदि किसी कारणवश उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो धनिया खा करके यात्रा शुरू कर सकते हैं। हरा धनिया, सूखा धनिया या फिर धने की दाल। राहु काल जो कि दोपहर 12 बजे से लेकर के एक बज के तीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार का शुभ और मांगलिक कार्यक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए, क्योंकि राहु काल के दौरान किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्यक्रम संपन्न नहीं किया जाता है। यदि आपको किसी कारणवश इस दौरान कोई शुभ या मांगलिक कार्यक्रम संपन्न करना है तो आप अपने क्षेत्र का पंचांग या कैलेंडर देख करके राहु काल का निर्णय कर सकते हैं, क्योंकि राहु काल कई स्थानों पर माना जाता है और कुछ स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर की यदि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्यदेव जो कि धनु राशि में, वहीं चंद्रमा मीन राशि में, मंगल ग्रह मेष राशि में, बुध मकर राशि में, देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में, शुक्र ग्रह धनु राशि में, शनिदेव मकर राशि में, राहु वृषभ तथा केतु वृश्चिक राशि में विराजित रहेंगे। इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेष, मिथुन, कन्या, वृश्चिक और कुंभ ये पांच राशियां सबसे अधिक भाग्यशाली रहने वाली है। दिन इनके लिए लाभ प्रसिद्ध होगा। धन लाभ के साथ साथ मान सम्मान तथा पद प्रतिष्ठा का भी उत्तम योग बनेगा। इसके अलावा पदोन्नति भी इनकी हो सकती है। नया व्यापार, नई जिम्मेदारी इनको प्राप्त होने वाली है। अब हम आपको मेष से लेकर के मीन सभी 12 राशि वालों का दैनिक राशिफल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। कोई पुराना विवाद यदि चल रहा है तो वह आपसी सामंजस्य से, सूझबूझ से हल हो जाएगा, जिससे रिश्ते दोबारा मधुर हो जाएंगे। अपनी पिछली गलतियों से सीख लेकर के वर्तमान को सुधारने हेतु मनन करें और अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करें। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न करें तथा पुरानी गलतियों को न दोहराएं और सभी प्रकार से सावधानी पूर्वक आपको आगे बढ़ना चाहिए। उपाय के रूप में गणेश जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक 9 होगा, भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा।
अब हम बात करते हैं वृषभ राशि की। किसी विशिष्ट कार्य को पूरा करने में आपकी मेहनत आज कामयाब होगी, जिससे घर और समाज में आपके योगदान व काम की तारीफ होगी। मान सम्मान मिलेगा, आपके आत्मविश्वास व स्वाभिमान में इजाफा होगा, परंतु अति आत्मविश्वास के कारण आप कुछ नुकसान भी कर सकते हैं। विरोधी आपके लिए कुछ नकारात्मक अफवाह फैलाएंगे, जिसकी वजह से आपकी बदनामी हो सकती है। इसलिए सभी के साथ संबंध मधुर बना करके रखना अति आवश्यक होगा। और उपाय के रूप में यदि आप अपने छत के ऊपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक छह होगा, भाग्यशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। आज कुछ समय आप अपनी रुचि के अनुसार कार्यों करने में समय व्यतीत करेंगे, जिससे आप मानसिक व शारीरिक रूप से काफी हद तक अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। आज किसी खास उपलब्धि को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे। कुछ समय सामाजिक गतिविधियों में आपका व्यतीत होगा। कोई ऐसा समाचार मिलेगा जिससे मन आपका बहुत प्रसन्न हो जाएगा। और उपाय के रूप में गणेश जी के मंदिर में दूर्वा चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक आठ होगा, भाग्यशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। आपकी विनम्रता तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरण में आपकी तारीफ होगी। मान सम्मान जैसी स्थिति बनेगी। पड़ोसियों के साथ चल रहा कोई पुराना मतभेद दूर हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा लगेगा कि आपके स्वभाव की वजह से लोग आपका उपयोग कर रहे हैं, इसलिए किसी की भी मदद करने से पहले उसकी मंशा को समझना अति आवश्यक होगा, वरना लोगों को आप अपनी बात में आकर के जो है परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं। और उपाय के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग इलायची खाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक तीन होगा, भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। भविष्य संबंधी फैसलों को लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है। किसी अनजान व्यक्ति से अचानक आपकी मुलाकात होगी, भाग्योदय होगा और युवा वर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे, परंतु अपने क्रोध व उत्तेजित स्वभाव पर नियंत्रण रखना बहुत आवश्यक होगा। इसकी वजह से आपको अपयश का भागी बनना पड़ेगा। कहीं पूंजी निवेश की योजना भी आपकी जो है सफल होने वाली है और कुछ लोगों का साथ भी आपको प्राप्त होगा। उपाय के रूप में घर के मंदिर में मिश्री चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक पांच होगा, भाग्यशाली रंग आपका क्रीम होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। किसी भी परिस्थिति में अपने आत्मविश्वास और आत्मबल को कमजोर न होने दे। इस समय तरक्की के नए रास्ते व भाग्य आपका सहयोग करेगा। परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेगी, इनका सदुपयोग आपको करना चाहिए। संतान संबंधी कोई चिंता यदि है तो वह भी दूर हो जाएगी। विद्यार्थियों को अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन धैर्य और संयम से काम करें। माता-पिता भी अपने बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करें और उपाय के रूप में यदि आप किसी भी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को घी या शक्कर का दान करेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक नौ होगा, भाग्यशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। आज परिवार संबंधित कुछ महत्वपूर्ण निर्णय आपको करने पड़ेंगे जो कि बहुत ही सकारात्मक परिणाम आपको प्रदान करेंगे। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगी। आपके रुके हुए काम पूरे होने का योग बन रहा है। कुछ समय ऐसे भी कार्य होंगे जिनकी वजह से आपको थकावट बहुत अधिक होगी। भूमि, भवन, वाहन के कार्य आपके संपन्न हो सकते हैं। नए काम की योजना बनेगी तथा जो पुराने काम आपके द्वारा किए गए हैं उसमें भी आपको उत्तम परिणाम देखने को मिलेंगे। और स्वभाव में कुछ थकावट के कारण चिड़चिड़ापन महसूस होगा। क्रोध की अधिकता न होने दे और किसी भी व्यक्ति के साथ संबंधों को खराब न होने दे। उपाय के रूप में यदि आप मीठा दही भोजन के साथ उपयोग करेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक पांच होगा। भाग्यशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आप अपनी कार्य संबंधी योजनाओं को बेहतरीन तरीके से बना पाएंगे। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात आपको एक नई दिशा प्रदान करेगी। पैतृक संबंधी मामलों को सुलझाने के लिए दिन बहुत ही शुभ है। पैसे का लेन देन आज स्थगित रखें क्योंकि इसकी वजह से संबंधों में दरार उत्पन्न हो सकती है। घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर के बहुत अधिक चिंता आपको उत्पन्न होगी। और उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फल चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक छह होगा। भाग्यशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। आज भावुकता की बजाय चतुराई और विवेक से काम लेना परिस्थितियों को आपके पक्ष में करेगा। बच्चों की किलकिलाई संबंधी शुभ सूचना मिलने से परिवार में उत्सव का माहौल रहेगा। अटका हुआ काम पूरा होगा। अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर भली-भांति विचार अवश्य करें। बेहतर होगा कि किसी अन्य व्यक्ति की सलाह अवश्य ले। रुपये पैसे के मामले अटके हुए हैं, रुके हुए हैं, उनमें तेजी आएगी और किसी अनजाने व्यक्ति पर अधिक भरोसा न करें। उपाय के रूप में भगवान लक्ष्मी नारायण के मंदिर में पीले रंग का कोई भी वस्त्र चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक नौ होगा। भाग्यशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। आपके साथ कुछ ऐसा घटित होगा जैसे आपको लगेगा कि किसी देवी शक्ति का आशीर्वाद आपके साथ है। अपनी प्रतिभाओं को पहचानें तथा पूरी ऊर्जा के साथ अपनी दिनचर्या व कार्य प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें। भूमि, भवन, वाहन की खरीद फरोख्त आपकी होने वाली है, इसलिए दस्तावेज को भली भांति पढ़कर ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए। उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक दो होगा। भाग्यशाली रंग आपका क्रीम होगा।
अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। अचानक ही नजदीकी रिश्तेदारों के आगमन से घर में खुशी का वातावरण निर्मित होगा। किसी विशेष मुद्दे पर विचार विमर्श होगा। युवाओं को किसी दुविधापूर्ण स्थिति से राहत मिलेगी और भविष्य संबंधी फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत उत्पन्न होगी। कभी-कभी आपका शंकालु स्वभाव आपके बनते कार्यों में रुकावट उत्पन्न हो सकता है तथा दूसरों के साथ संबंध भी तनावपूर्ण उत्पन्न हो जाएंगे। और उपाय के रूप में घर के मंदिर में यदि आप कच्चे दूध का शक्कर डाल करके भोग लगाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक एक होगा। भाग्यशाली रंग आपका नीला होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। आज ग्रहों की स्थितियां आपके पक्ष में है। काफी लंबे समय से चले आ रही परेशानी से आपको निजात मिलेगी। तनाव मुक्त आप अपने आप को महसूस करेंगे और व्यक्तिगत कार्यों पर आप ध्यान दे पाएंगे। कुछ प्रतिद्वंदी आपको परेशान करने का प्रयास करेंगे। उपाय के रूप में भोजन के बाद बेसन से बनी मिठाई खाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक सात होगा। भाग्यशाली रंग आपका गुलाबी होगा। तो मित्रों, यह बारह राशि का दैनिक राशिफल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग्यशाली अंक और भाग्यशाली रंग हमने आपको बताए हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।